Hello friends, movie lovers channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज एक बहुत ही शानदार Japanese crime drama film High and Low का एक्सप्लेनेशन देखते हैं, जो रिलीज हुई थी नाइनटीन सिक्सटी थ्री में और इसे डायरेक्ट किया था महान फिल्म मेकर अकीरा कुरोसावा ने। ये फिल्म एड मैकबेन के नाइनटीन फिफ्टी नाइन के नॉवेल किंग्स रैंसम पर बेस्ड है। मेन कास्ट में है Toshiro Mifune, Tatsuya Nakadai, Kenshiro Ishiyama, Tsutomu Yamazaki और Takashi Shimura. I M D B rating है एट पॉइंट थ्री और I M D B की टॉप टू फिफ्टी मूवीज में इसकी रैंक है छियासी। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं High and Low की स्टोरी। नेशनल शूज नाम की कंपनी में किंगो गोंडो सीनियर एग्जीक्यूटिव है। गोंडो एक अमीर आदमी है। गोंडो के घर पर मीटिंग चल रही है कंपनी के डायरेक्टर्स के साथ। डिस्कशन शूज की क्वालिटी पर हो रहा है। गोंडो एक जूता दिखाता है और वो फट जाता है, मतलब कि बहुत ख़राब क्वालिटी के शूज़ बना रही है उनकी कंपनी, और वो चाहता है कि उन्हें अब अच्छी क्वालिटी के शूज़ बनाने होंगे जिससे कंपनी की ग्रोथ होगी और पॉपुलैरिटी भी बढ़ेगी। बट कंपनी के डायरेक्टर सस्ते चीप क्वालिटी के जूते ही बनाना चाहते हैं क्योंकि उसमें प्रॉफिट ज़्यादा है। गोंडो की इसी चीज़ को लेकर काफ़ी बहस हो जाती है डायरेक्टर्स के साथ और वो वहाँ से चले जाते हैं। अभी किसी को नहीं पता कि गोंडो ने सीक्रेटली कंपनी को ख़रीदने का प्लान बना रखा है जिससे कि उसका पूरा कंट्रोल हो जाए कंपनी पर। कंपनी के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स खरीदने के लिए उसने सब कुछ गिरवी रखवा दिया, यहाँ तक कि अपना घर भी, क्योंकि कंपनी के प्रेसिडेंट और बाकी के डायरेक्टर्स की टोटल शेयर से भी ज़्यादा होंगे गोंडो के पास और फिर पूरा कंट्रोल कंपनी का गोंडो के पास आ जाएगा। थोड़ी देर बाद एक फ़ोन आता है और गोंडो को पता चलता है कि उसका लोन पास हो गया है। गोंडो अब बहुत खुश है। बट थोड़ी देर बाद एक और फ़ोन आता है और गोंडो के होश उड़ जाते हैं जब फ़ोन पर उसे पता चलता है कि उसके बेटे जून को किडनैप कर लिया गया है और डिमांड रखी है तीस मिलियन येन। किडनैपर ने वार्निंग दी कि अगर पुलिस को बताया तो उसके बेटे को मार देगा। पैसा कहाँ लाना है उसके लिए किडनैपर फिर से फ़ोन करेगा। गोंडो और उसकी वाइफ के होश उड़ जाते हैं, वो बहुत परेशान हो जाते हैं। गोंडो तुरंत तैयार हो जाता है किडनैपर को पैसा देने के लिए। वहाँ गोंडो का ड्राइवर भी ये सब देख रहा होता है और अब अचानक एक अजीब चीज़ होती है। गोंडो का जो बेटा है जून, वो आ जाता है। गोंडो और उसकी वाइफ को अब सुकून मिलता है और गोंडो को लगता है कि किसी ने ऐसी फ़ोन पर मजाक किया है। गोंडो का बेटा ड्राइवर के बेटे शिंची के साथ खेल रहा था। गोंडो पूछता है कि शिंची कहाँ है और गोंडो का जो बेटा है वो कहता है कि वो लुक्का छुपी खेल रहे थे, अचानक शिंची कहीं गायब हो गया और गोंडो फिर से परेशान हो जाता है। मतलब कि वो फ़ोन कॉल मजाक नहीं था, किडनैपर ने किडनैप तो किया बट गलती से ड्राइवर के बेटे शिंची को किडनैप कर लिया। गोंडो कहता है कि पुलिस को फ़ोन करो तुरंत, कोई डरने की बात नहीं, क्योंकि जब किडनैपर को पता चलेगा कि उसने ड्राइवर के बेटे को किडनैप किया है तो उसे छोड़ देगा, क्योंकि ड्राइवर कहाँ से लाएगा इतना पैसा। कुछ टाइम बाद पुलिस आती है और बोलती है कि किडनैपर की नेक्स्ट कॉल का वेट करते हैं। शिंची का फादर बहुत डरा हुआ है अभी। पुलिस ने कॉल ट्रेस करने के लिए डिवाइस लगा दिए और थोड़ी देर बाद किडनैपर का कॉल आता है। गोंडो फोन उठाता है और किडनैपर बोलता है कि उससे गलती हो गई है किडनैप करने में और उसने गलत लड़के को उठा लिया, बट उसे कोई फर्क नहीं पड़ता और पैसा तुम्हें ही देना होगा मिस्टर गोंडो, वरना तुम्हारे ड्राइवर के बेटे को मार देगा। बट गोंडो कहता है कि वो पैसे क्यों देगा, उसका बेटा थोड़ी है।
बट फिर भी किडनैपर कहता है कि फिरौती का पैसा जल्दी तैयार करे और वो फिर फ़ोन करेगा। अब दोस्तों यहाँ से स्टोरी अलग ही मोड़ ले लेगी। मतलब रूम में पुलिस है, गोंडो की वाइफ है, उसका बेटा भी है और उसका ड्राइवर भी है। और गोंडो साफ मना कर देता है कि वो फिरौती का पैसा नहीं देगा किडनैपर को, क्योंकि वो पैसा तो उसने अपनी कंपनी की हिस्सेदारी को खरीदने के लिए रखा है। गोंडो का बेटा और ड्राइवर का बेटा दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं और साथ खेलते भी हैं। और जून रोने लगता है। गोंडो की वाइफ बोलती है कि गोंडो को फिरौती दे देनी चाहिए, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले तो वो तैयार था देने के लिए जब उसे लगा था कि उसका बेटा किडनैप हुआ है। यहाँ गोंडो का सेक्रेटरी बोलता है, गोंडो अगर तुम ये तीस मिलियन येन उस किडनैपर को देते हो तो तुम बर्बाद हो जाओ, क्योंकि तुमने सब गिरवी रखवा दिया है। थोड़ी देर बाद फिर से फोन आता है किडनैपर का और वह वार्निंग देता है गोंडो की जल्दी से पैसा दे वरना बेटे को मार देगा। अभी वो बेटे की आवाज़ सुनाता है फ़ोन पे कि अभी वो सेफ है और फ़ोन कट कर देता है किडनैपर। शिंची का फादर रोने लगता है और भीख मांगता है गोंडो से कि उसके बेटे को बचा ले पैसे देकर, वो ज़िंदगी भर उसके यहाँ नौकरी करेगा। अब गोंडो दुविधा में फंस गया है। अब नेक्स्ट सुबह होती है, पुलिस डिटेक्टिव टोकुरा बताते हैं कि उनके चीफ ने इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर दे दिया है किडनैपर को पकड़ने के लिए। बट अब गोंडो अपना फैसला सुनाता है। वो कहता है कि वो पैसे नहीं देगा शिंजी को बचाने के लिए, क्योंकि अगर वो ऐसा करता है तो पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा फाइनेंशियली और हो सकता है उसे कंपनी से भी निकाल दिया जाए। वैसे भी उसकी कंपनी के जो डायरेक्टर्स हैं उनके साथ नहीं बनती। गोंडो कहता है कि उसमें भी इंसानियत है और वो चाहता है कि शिंजी को बचा ले, बट वो खुद बर्बाद नहीं हो सकता। अब यहाँ गोंडो का सेक्रेटरी बदल जाता है। वो कहता है कि कि जान ज़्यादा कीमती है पैसे से, तुम फिरौती दे दो गोंडो। अब गोंडो को समझ में आ गया कि जो सेक्रेटरी है वो उन तीन डायरेक्टर के साथ मिला हुआ है, वो उसे वहां से भगा देता है। अब पुलिस डिटेक्टिव गोंडो को बोलता है अगर फिर फोन आता है तो तुम हाँ कर देना फिरौती देने के लिए, फिर जब वो लोकेशन बताएगा तो उसे पकड़ लेंगे। अब फोन आता है फिर से और किडनैपर बोलता है कि पर्दे जो ढक रखे हैं रूम को छुपाने के लिए उसे हटाओ, और गोंडो और उसकी वाइफ के होश उड़ जाते हैं। मतलब कि वो किडनैपर गोंडो को साफ देख पा रहा है। गोंडो का घर एक ऊंची पहाड़ी पर है जो काफ़ी बढ़िया और बड़ा घर है, और काफ़ी दूर नीचे एक गरीब लोगों की बस्ती है, कॉलोनी है। मतलब किडनैपर वहीं रहता है। गोंडो पर्दे हटाता है और किडनैपर को तसल्ली होती है कि कोई पुलिस वाला नहीं है घर में, हालांकि पुलिस वाले इधर उधर छुप जाते हैं। और अब गोंडो हाँ कर देता पैसा देने के लिए। गोंडो ने रिस्क लिया है ये, मतलब कि पैसा तो वो दे देगा किडनैपर को, बट वो अगर पकड़ा भी जाए किडनैपर तब भी कोई गारंटी नहीं है कि पैसा वापस मिले। शिंजी का फादर thanks करता है गोंडो को। किडनैपर का फिर फोन आता है और वो लोकेशन बताता है गोंडो को कि उसे एक ट्रेन पर चढ़ना है और दो ब्रीफकेस उसके पास होने चाहिए पैसों से भरे हुए। अब दोस्तों यहाँ से फिल्म बहुत ही इंटरेस्टिंग हो जाती है, मतलब कि पुलिस प्रोसीजर और इन्वेस्टिगेशन किस तरह से खत्म होगी वो बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से दिखाया गया है इस फिल्म में। गोंडो ट्रेन में बैठा है पैसे के साथ। ट्रेन में पुलिस डिटेक्टिव हैं आम लोगों की ड्रेस में, बट एक डिटेक्टिव पूरी ट्रेन को चेक करता है, बट वहाँ पर जो बेटा है शिंची वो नहीं होता, मतलब कि ट्रेन पर किडनैपर है ही नहीं। गोंडो को फ़ोन आता है ट्रेन में ही और वो फ़ोन उठाता है और उसे बताता है कि उसे क्या करना है।
किडनैपर बहुत चालाक है, वो खुद ट्रेन में नहीं आया क्योंकि उसे पकड़े जाने का डर है। गोंडो को चलती ट्रेन से दोनों ब्रीफकेस को फेंकना है, ब्रिज आएगा तब, और ब्रिज से पहले वो किडनैपर शिंची के साथ खड़ा होगा ताकि गोंडो को ये यकीन हो कि शिंची अभी सेफ है। पुलिस कैमरे से रिकॉर्ड करने के लिए तैयार है ट्रेन के डिब्बों से। गोंडो ने दोनों ब्रीफकेस को ब्रिज की तरफ फेंक दिया और ट्रेन बहुत फास्ट थी उस वक्त। थोड़ी देर बाद गोंडो और पुलिस वाले ट्रेन से उतरते हैं और कार से उस जगह जाते हैं और गोंडो को शिंची मिल जाता है। गोंडो काफ़ी खुश होता है, बट पुलिस को यहाँ हार मिलती है, मतलब कि उस किडनैपर ने चकमा दे दिया पुलिस को। मिस्टर गोंडो ने इंसानियत दिखाई और शिंची को बचा लिया, बट अब जो पुलिस डिटेक्टिव्स हैं उन्हें किडनैपर को पकड़ना है ताकि मिस्टर गोंडो का पैसा वापस मिल सके। अब नेक्स्ट मॉर्निंग एक बंदे को दिखाया जाता है, वो रेडियो पर न्यूज़ सुन रहा है कि मिस्टर गोंडो एक नेशनल हीरो बन गया, मतलब कि उसने अपनी सारी प्रॉपर्टी को गिरवी रखवा दिया और बैंक से लोन लिया और अपने ड्राइवर के बेटे की जान बचाई, मतलब कि वो इंसानियत का प्रतीक बन गया है। ये सुनकर बहुत बुरा लगता है इस बंदे को, मतलब ऑडियंस के एंगल से देखें तो यही किडनैपर है। अब इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होती है। पुलिस चीफ ने कई पुलिस टीम को इन्वेस्टिगेशन के लिए लगा दिया है। ये सब डेली शाम को मीटिंग करते हैं और जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है वो देते हैं। पुलिस नेशनल शूज़ के डायरेक्टर से भी पूछते हैं कि कहीं उन्होंने तो ये साजिश नहीं रची गोंडो को बर्बाद करने के लिए, बट वो मना करते हैं। जिस कार से शिंची को किडनैप किया गया था वो चोरी की थी, वो भी पुलिस पकड़ लेती है। शिंची का फादर अपने बेटे को उस जगह ले जाता है जहां लास्ट टाइम उस किडनैपर ने उसे छोड़ा था, मतलब शिंची का फादर भी गोंडो की हेल्प करना चाहता है। पुलिस उस ठिकाने का पता लगा लेती है जहां शिंची को बंदी बनाकर रखा गया था। किडनैपर के दो साथी थे, उनकी लाश मिलती है पुलिस को जो ड्रग्स की ओवरडोज से मर चुके हैं। किडनैपर ने उन दोनों को मार दिया ताकि अगर वो कहीं पकड़े जाएं तो उसका नाम ना बता दें। हालांकि जो वो दोनों बंदे थे वो ड्रग एडिक्ट पहले से थे और उन्हें जो ड्रग सप्लाई करता था वो ये किडनैपर ही था। किडनैपर को अभी कंफर्म करना है वापस जाकर कि वो दोनों मरे भी चुके हैं या नहीं। बट टोकुरा यहाँ एक चाल चलता है, वो न्यूज़पेपर में न्यूज़ देता है कि एक हज़ार येन के नोट्स मिले हैं पुलिस को। किडनैपर न्यूज़पेपर में ये एक हज़ार येन मिलने वाली बात को पढ़ता है और किडनैपर थोड़ा घबरा गया है। अब वो क्या करता है, ब्रीफ केस को खाली करके एक दूसरे बॉक्स में नोट रखता है और अब उसे ये जो ब्रीफ केस है उसे ठिकाने लगाना है। वो एक बॉक्स में इस ब्रीफ केस को रख देता है। टोकर बताता है कि ढाई मिलियन के नोट्स रिकवर हो गए हैं उस घर से जहां वो दोनों बंदों की लाश मिली है। लेकिन जो ये किडनैपर, इसने अभी तक एक पैसा खर्च नहीं किया क्योंकि शायद उसे पता है कि कहीं वो पकड़ा ना जाए क्योंकि सीरियल नंबर है नोट्स पर। बट अचानक पास की ही चिमनी में से एक पिंक कलर का धुआं निकलता हुआ दिखता है पुलिस को और गोंडो को, और वो हैरान हो जाते हैं। मतलब कि किडनैपर ने उस ब्रीफ केस को जलाया है हाल ही में। ब्रीफ केस के अंदर पुलिस ने पिंक पाउडर से भरा एक कैप्सूल फिट किया था, मतलब कि अगर किडनैपर उसे जलाएगा तो ये पता चल जाएगा। और अब ये कंफर्म हो गया किडनैपर वहीं आसपास कहीं रहता है। पुलिस उस एरिया के एक चिमनी में जाती है और वहाँ से उस बंदे से पूछती है कि यहाँ कोई बंदा कोई ब्रीफ केस लेके आया था, तो वो बंदा बताता है कि यहाँ काफ़ी कबाड़ का सामान आता है और वो उन चीज़ों को जलाता है। हाँ, यहाँ पर एक बंदा आया था जो कि एक मेडिकल इंटर्न था, मतलब कि वो मेडिकल इंटर्न है किडनैपर एक तरीके से। और अब आसपास के हॉस्पिटल में पुलिस जाना शुरू करती है। पुलिस की टीम हॉस्पिटल में जाती है और नज़र रखती है सब इंटर्न पर और उनके होश उड़ जाता है, मतलब उन्होंने किडनैपर को पहचान लिया। अभी फिलहाल वो उसे नहीं पकड़ते। शिंजी ने किडनैपर का पिक्चर ड्रॉ किया था पुलिस वालों के लिए। हालांकि किडनैपर ने डार्क ग्लासेस और मास्क पहन रखा था, बट उसके हाथ में एक रुमाल था, मतलब कि किडनैपर अपने लेफ्ट हैंड में एक रुमाल पहनता है। इससे पुलिस ने किडनैपर को पहचान लिया। Next day police headquarter meeting हो रही है। जैसे ही टोकोरो बताते हैं कि उसका नाम है गिंजीरो टकुची और उसका घर भी पता चल गया है और उसके घर से गोंडो घर साफ दिखता है। किडनैपर का पता चल चुका है। बट टोकुरा कहता है कि वो उसे सीधे अरेस्ट नहीं करें क्योंकि उसे किडनैपिंग के लिए सिर्फ पंद्रह साल की जेल होगी और पैसे का भी हो सकता है कभी पता ना चले। टोकुरा कहता है कि उसने दो लोगों का मर्डर किया है तो उस मर्डर के लिए उसे मौत की सज़ा होनी चाहिए। पुलिस अब जाल बिछाई किडनैपर को पकड़ने के लिए। हॉस्पिटल में किसी बंदे के थ्रू किडनैपर को एक नोट मिलता है जिसमें लिखा होता है कि ड्रग्स चाहिए और किडनैपर के होश उड़ जाते क्योंकि उसे लगा कि उसने तो उन दोनों को मार दिया था। लेकिन अभी किडनैपर को नहीं पता कि नोट पुलिस ने भिजवाया है। रात का समय, किडनैपर गलियों में घूम रहा है और साथ ही पुलिस वाले भी हैं सिविल ड्रेस में। किडनैपर थोड़ा देर एक क्लब में डांस करता है और फिर ड्रग एडिक्ट के एक एरिया में घूमता है। काफ़ी हालत ख़राब है वहाँ लोगों की, सब नशे में है। किडनैपर को एक औरत मिलती है, वो बहुत नशे में होती है, उसे वो ऊपर एक रूम में ले जाता है। पुलिस वाले सब देख रहे होते हैं, टोकुरो को इन्फॉर्म करते हैं। अभी टोकुरा को भी नहीं समझ आ रही हो क्या रहा है, लेकिन वो एकदम तुरंत समझ जाता है और वो समझ गया कि उसने क्या किया है। कहने का मतलब है कि वो जो लेडी है वो मर चुकी है। क्या हुआ है, वो जो किडनैपर है उसने ओवरडोज का इंजेक्शन दिया उस लेडीज़ को टेस्ट करने के लिए कि ये जो ड्रग्स है ये ओके है या नहीं, और वो अब तक भाग चुका है। बाकी पुलिस वाले ऊपर जाते हैं, वो लेडी मरी हुई होती है। अब किडनैपर भागता है कहाँ, उन दोनों को मारने के लिए, और पुलिस भी उसके पीछा करती है। वो उस घर के बाहर गेट पर बोलता है कि वो ड्रग्स लाया है, बट अचानक गेट खुलता है, पुलिस पहले से ही वहाँ होती है और उसे अरेस्ट कर लेती है। हालांकि वो आत्महत्या करने की कोशिश करता है बट वो कर नहीं पाता और उसे हथकड़ी लगा देते हैं और पुलिस की इन्वेस्टिगेशन सफल हो जाती है। नेक्स्ट टोकुरा खुशखबरी देता है, गोंडो किडनैपर पकड़ा गया और पैसा भी मिल गया। वो बोलता है कि बीस हज़ार येन ही किडनैपर ने खर्च किए हैं ड्रग्स पर और तीन करोड़ येन में से तकरीबन दो करोड़ निन्यानवे लाख के आसपास का पैसा वापस मिल गया गोंडो को। गोंडो thanks बोलता है पुलिस को, बट घर की नीलामी शुरू हो चुकी है क्योंकि उसने पहले जो लोन लिया था उसका हिसाब बैंक ने शुरू कर दिया है पहले से और उसका घर नीलाम हो चुका है। मतलब पैसा मिल तो गया लेकिन उसकी प्रॉपर्टी और घर सब चला गया। किडनैपर को मौत की सज़ा मिलती है। किडनैपर का फांसी का दिन है। उसने आखिरी इच्छा की है कि वो गोंडो से बात करना चाहता है। गोंडो जेल जाता है। दोस्तों फिल्म का लास्ट सीन है जो बहुत इंपॉर्टेंट सीन है। किडनैपर हेलो बोलता है गोंडो को और पूछता है कि मिस्टर गोंडो आजकल क्या कर रहे हो, और गोंडो बताता है कि वो अभी भी शूज़ बिजनेस में है। हालांकि एक छोटी सी कंपनी उसे ज्वाइन किया बट वहाँ का मालिक उसे फ्रीली काम करने देता है अपने तरीके से। किडनैपर बोलता है तुम आज तो बहुत खुश होंगे क्योंकि उसे फांसी होने वाली। गोंडो कहता है किडनैपर से कि वो उससे नफरत क्यों करता है। अब असली बात बताता है किडनैपर कि वो बहुत गरीब था, वो जहाँ रहता था वहाँ आराम बिल्कुल भी नहीं था, मतलब सर्दी में सर्दी और गर्मी में गर्मी लगती थी और कभी आराम से सो नहीं पाया।
और दूसरी तरफ गोंडो का घर वो देखता कि कितने आराम से मज़े में तुम रहते थे अपने घर में और हम यहाँ बस्ती में कितने बुरे हाल में थे। तभी से उससे जेलसी करने लगा गोंडो से। वो गोंडो को सड़क पर लाना चाहता था। हालांकि किडनैपर को ये नहीं पता कि गोंडो भी कोई अमीर नहीं था शुरुआत से। उसने तीस साल काम किया अपनी छोटी एज से ही नेशनल शूज़ कंपनी में और मेहनत करके अमीर बना, बट किडनैपर ने ये सब बर्बाद कर दिया। अब उसे फिर से इस एज में जाकर शुरुआत करनी पड़ेगी। किडनैपर बोलता है कि उसे मौत का कोई डर नहीं है, वैसे भी उसकी लाइफ यहाँ कौन सी अच्छी थी गरीबी में। बट अचानक किडनैपर के हाथ कांपने लगते हैं और वो चिल्लाने लगता है, मतलब कि वो पागल सा हो गया है क्योंकि मौत का डर है उसे। और पुलिस उसे वापस अपने सेल में ले जाती है और गोंडो शांत ही रहता है और यहीं इस मूवी का एंड होता है। तो दोस्तों ये थी High and Low की स्टोरी। अब दोस्तों फिल्म का फाइनल एनालिसिस देखते हैं। इसमें तीन चीज़ों पर फोकस किया गया, मोरालिटी, ह्यूमैनिटी और तीसरा क्लास डिवाइड। मोरालिटी मतलब नैतिकता, सही और गलत में किसका साथ देना चाहिए। फिल्म में गोंडो पहले तो फिरौती देने से मना करता है, बट बाद में उसे रियलाइज होता है कि क्या करना सही है और वो पैसा देने के लिए राजी हो जाता है। और इसी के साथ गोंडो में इंसानियत भी पता चलती है क्योंकि उसे ने अपना सब कुछ दाव पर लगा दिया। हालांकि शुरू में वो पैसा नहीं देना चाहता था, लेकिन उसने ड्राइवर के बेटे को अपने बेटे की तरह माना और किडनैपर का फिरौती दे दी। क्योंकि फिल्म की स्टार्टिंग में गोंडो बताता है कि वो तीस साल से नेशनल शूज़ में काम कर रहा था, मतलब वो गरीबी से उठा था, अपने ड्राइवर की मजबूरी उसे पता थी। और दूसरी बात यह है कि जब वो नेशनल शूज़ में काम करता था वहाँ भी उसने हमेशा सही का साथ दिया, वो अच्छी क्वालिटी के शूज़ बनाना चाहता था ताकि जो शूज़ ड्यूरेबल हो, लेकिन वहाँ भी डायरेक्टर्स के साथ उसकी नहीं बनती थी। अब बात करते हैं क्लास डिवाइड की। फिल्म में अमीर और गरीब के बीच जो असमानता वो साफ दिखाई देती है, जिसमें जापान का एक डार्क साइड भी दिखाया गया है कि सब बढ़िया ही नहीं है बल्कि गरीब लोग भी हैं और नशे की लत वाले लोगों का भी क्या हाल है। कुरोसावा ने यह बहुत तरीके से प्रेजेंट किया है फिल्म में और यही रीज़न था कि किडनैपर जेलेसी करने लगा था गोंडो से, क्योंकि गोंडो बहुत अमीर था और उसका घर बहुत शानदार लगता था उसके घर से जब वो देखता था। अब फिल्म का जो टाइटल है High and Low का मतलब क्या है, तो दोस्तों गोंडो ऊंचाई पर रहता था और किडनैपर बहुत नीचे बस्ती में, और यही गोंडो हाई क्लास से बिलोंग करता है और किडनैपर लो क्लास से। तो फिल्म का जो टाइटल और स्टोरी को ऐसे ही कंपेयर किया गया है। तो यह था फिल्म का फाइनल एनालिसिस। वर्ल्ड सिनेमा की बेहतरीन फिल्म्स में से एक है High and Low. एक्टिंग की बात करें तो तोशिरो मिफुने, तातासाया नाकाडाई ने बेहतरीन एक्टिंग की है। दोनों एक्टर्स ने ऐसे कई फिल्में साथ में काम किया है। तकाशी शिमोरा भी हैं जिनका थोड़ा सा रोल है फिल्म में। तो दोस्तों पुलिस इन्वेस्टिगेशन किस तरह फिल्म में दिखाई गई वो बिल्कुल रियलिस्टिक लगती है और फिल्म को बहुत इंटरेस्टिंग बनाती है। आपको ये फिल्म एक बार देखनी चाहिए। वैसे भी अकीरा कुरोसावा की फिल्म बहुत ही बेहतरीन होती है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, bye bye, be happy and take care.